एक औरत का रेप हो जाता है और यह जो रेपिस्ट है इसके आसपास ही है इस रेपिस्ट से रिवेंच लेने की ये कहान ही है आज की मुवी एल ये एक रिवेंच ट्रिलर है इस मुवी में हमारे क्यारेक्टरस बहुत ज़ादा फॉल्टी है अगर आपको कुछ गलत लगे तो मुवी के लास में आपको सब कुछ में समझाने वाला हो मुवी स्टार्ट होती है और हमें दीखता है कि मिशल का रेप हो चुका है रेपिस्ट उसके घर से जहारा होता है इसके बाद वो उठती है और उसका घर तैसने सो चुका होता है तो इसे साफ करती है बात लेती है और उसके डोर चेंज करने के लिए एक आदमी को बुलवाती है रात में उसका बेटा उसे मिलने के लिए आता है और उसके girlfriend के साथ ही रहने वाला है Vincent जो है यह कुछ भी काम नहीं करता था As a total loser type character हमें दिखाय काया है पर जब से इसे पता चला है कि इसे बेटा होने वाला है तो अब responsibility लेने लग गया है McDonald's जैसी जगा पर यह अब काम कर रहा है Vincent Michelle को कहता है कि अब वो नए घर में moving करने वाला है इसके पास इतने सारे पैसे नहीं है तो Michelle कहती है कि मैं तुम्हें सपोर्ट कर सकती हो यही से 3-4 मेने का rain देने वाले होती है Vincent की girlfriend Michelle को पसंद नहीं है उसे लगता है कि वो उसके साथ सिर्फ पैसो के लिए है इसके बाद इसका सन चला जाता है रात में अपने साथ एक hammer रखती है और उसके साथ इस होती है अब ने इस डे मिशल जॉब पर भी जाती है वीडियो गेम्स डेवलप करने की उसके एक agency होती है मिशल ने अपनी friend के साथ ही established की थी मिशल जब गेम review कर रही होती है तब उसमें जो scenes है यो violent हो है पर इसे वो realistic नहीं लगते है यह बहुत ही professionally अपना काम कर रही होती है यहाँ पर इसका एक employee होता है जो उसे कहते है कि तुम गलत कह रही हो यह game खेलने लाइक ही नहीं है हम एक console पर ध्यान देना चाहिए इन सब चीजों में अगर हम लग गे तो game बहुत postpone हो सकता है मिशल उसे कहती है कि तुम मेरे लिए काम करते हो मैं तुमारे लिए नहीं करती हम already schedule से behind है वो जो मैं कह रही हो यह हो जाना चाहिए इसके बाद मिशल डॉक्टर के पास आजाती है सब टेस्ट होगरा करवा लेती है मिशल जब restaurant में होती है तब वहाँ एक औरत आती है और उसका सब खाना उस पर गिरा देती है यह वो deliberately करती है यह मिशल को कहती है कि तुम monster की daughter हो यह कैकर हो चली जाती है मिशल के जो father है यह jail में है और यह क्यों jail में गए थे यह जैसे movie progress होगी विसे में पता चलता जाएगा इसके बाद हमें दिखता है कि मिशल उसकी mother से मिलने आती है इसकी mother का एक young boyfriend होता है मिशल को अपनी mother की boyfriend अच्छे नहीं लगते है मिशल की mother को इस सबसे कुछ जादा फरक नहीं पड़ता मिशल अपनी mother को उसके जो monthly expenses वगरा होते है यह सब देने के लिए वहाँ आई होती है मिशल की mother मिशल से गेती है कि तुम्हें जाकर तुम्हारे father से मिलना चाहिए father jail में जाने के बाद मिशल कभी भी उनसे नहीं मिली है और वो मिलना भी नहीं चाहती यह जब घर आती है तो इसके neighbor Christmas के लिए घर वेगर ready कर रहे होते है यह उसे party के लिए भी invite करते है गर पर locksmith आये होता है और door के locks वेगरा वो change कर रहाता है पीछे का दर्वाजा jam होता है इसी वज़े से वो rapist अंदर आ सका था अब यह incident याद करने लग जाती है थोड़ी देर में उसकी phone पर message आता है इसमें लिखा होता है कि इसकी ज़ादा है पर फिर भी यह बहुत ही सही है यह message उसकी rapist का होता है अब मिशेल बाहर निकलती है और paper spray और एक बड़ी सी axe लेकर आती है अगर उसके साथ फिर से हुआ तो आपने आपको defend करना चाती है रात में मिशेल अपने एक husband अपनी friend और उसके husband इन सब के साथ dinner करने वाली होती है जब वो पार्क करी होती है तो अपनी husband की गाड़ी को ठोक देती है इसके husband ने उसे मारा था इसी वज़े से इन तोनों का divorce हो चुका था जब मिशेल की friend वेगेरा वहाँ आ जाते है तब उसके साथ क्या हुआ था इस सब उने बता देती है इस सब उसके लिए concern होते है यह पूछते है कि क्या तुमने पुलिस को बुलाया था यह कहती है कि नहीं मुझे इसके बारे में बात नहीं करनी है यह इस पर ज़्यादा कुछ सोचना नहीं चाहती यह उसे बता देती है Michelle और उसका husband जब अकिले होते है तब Michelle का husband पुछता है कि क्या तुम पुलिस को नहीं बुलाना चाहती क्योंकि तुम उनसे कुछ डील नहीं करना चाहती Michelle कहती है कि बच्पन से मैं पुलिस और जनरलिस्ट इससे ही बात करती है आ रही हूँ अब इनसे इसे कुछ भी लेना देना नहीं चाही होता इसके फादर का जो case है बहुत ही high profile case था अगर इसके साथ जो हुआ है इस जनरलिस्ट वगरा सब लोग को पता चल गया तो फिर से इसकी life disturb हो सकती है मिशेल के husband को भी एक video game की idea होती है उस पर वो game बनाना चाहता है मिशेल कहती है कि तुम्हारा जो idea है ही investors के लिए कुछ ideal नहीं है इस पर वो games नहीं बना सकते इसके बाद next दिन मिशेल अपने son के साथ apartment देख रही होती है यह उसे rain के लिए support करने वाली होती है तो यह देखने के लिए वो आई होई होती है मिशेल के बेटे की यानि Vincent की girlfriend जो apartment मिशेल उसे लेकर देने वाली होती है यह वो नहीं देखती है वो एक expensive apartment देखती है इस पर इन दोनों का जगड़ा हो जाता है इसके बाद next in में हम दिखता है कि मिशेल जब अपने जॉब पर आती है तो उसकी friend का husband वहाँ आया होता है इन दोनों का आफ़ेर चल रहा होता है रात में मिशेल जब अपने office में अकेली होती है तब उसके mobile और message आता है इसमें लिखा होता है कि तुम्हारा shirt मुझे बहुत ही पसना आया है वो भी इंसानी है तुम एकी direction से इस situation को नहीं देख सकती वो अब बुड़े हो चुके है लोग कवे भी उन्हें जेल से बाहर नहीं आने देगा तुम्हें उनसे जागकर मिलकर आना चाहिए मिशेल इस चीज पर बात नहीं करना चाहिए मिशेल जब घर पर होती है तो वो incident फिर से imagine कर रही होती है imagine कर रही होती है कि उसके हाथ में कुछ था और उसने रेपिस्ट को मार दिया था यह सिर्फ imagine करना भी उससे बहुत अच्छा लगता है मिशेल जब डीवी लगा दिये तो उसके फादर ने जो किया था इसके ही news चल रही होती है हमें पूरे neighborhood में violence हुआ था यह टीवी पर दिखाई जाता है वो आपर मिशेल भी थी मिशेल को नीचे गाड़ी की आवाज सुना देती है मिशेल जब देखने के लिए जाती है तो यह vehicle उसे suspicious लगता है यह उसे rapist का ही लगता है वो अपनी axe लेती है और इस गाड़ी के पास जाख खर उसका शीशा फोर देती है अंदर जो आदमी होता है इसके आख पर वो प्रिपरस पे लगा देती है इसके बाद इससे पता चलता है कि इसका यह एक सस्बंड था इसका एक सस्बंड उसे कहता है कि तुम बोल रही थी कि वो तुम्हारा पीछा कर रहा है तुम पुलिस प्रोटेक्शन में नहीं चाहती है तो मैं तुम्हें help करने के लिए आया था वो अलग गाड़ी में आया था इसलिए मिशल उसे पहचान नहीं पाई इसका एक सस्बंड उसे कहता है कि उसकी गल्फरेंड की एक कार है मिशल उसकी गल्फरेंड में अब इंटरस्टेड हो जाती है उससे वो मिलना चाहती है पर उसका एक सस्बंड इसे एक करने नहीं देगा Next दिन Michelle अपने काम पर जब होती है तब उसकी गेम की एक क्लिप उसे आती है इस क्लिप में उसका face लगा हुआ होता है और उसका monster उसे rape कर रहा है यह समें दिखाया जाता है यह क्लिप उसके पूरे office में चली जाती है Michelle की friend उसका हाल पुछने के लिए आती है मिशल कहती है कि यह पहली बार नहीं हुआ है, यह रेपिस्ट मुझे बहुत सारी चीज़े भेज रहा है, इसकी फ्रेंड उसे कहती है तो यह पुलिस के बास जाना चाहिए, मिशल कहती है कि पुलिस ने जनरलिस्ट ने मेरी पूरी लाइफ बरबात कर दी थी, उसके बाद मै मैंने अपनी लाइफ फिर से बनाई है, जो सब मैंने अब खड़ा किया है, मैं इसे लूज कर सकती हूँ, मैं इस सब होने नहीं दे सकती है, यह कहती है कि इसी ओफिस में कोई है, जो इस सब कर रहा है, मिशल का एक जो इंपलॉई होता है, जो उसे बहुत पसंद करता है, यह उसके पास जाती है, यह technology विगरा ही समालता है, तो Michelle उसे कहती है, कैसे बनाये कैसे गया है, यह कहता है कि हमारे office में किसी का काम हो सकता है, पर ऐसा कमपल सरी नहीं है, हमारे servers भी hack हुए थे, यह बाहर के भी किसी का काम हो सकता है, इसके बाद next day, Michelle अपने ex-husband की girlfriend से मिलने होने वाला है, delivery हो जाने के बाद अपने son के बेटे को देखती है, तो black होता है, उसके son का friend भी हाए होता है, जो भी black होता है, यह अपने son से disappointed होकर बाहर आ जाती है, वह एक nurse होती है, जिससे वो बात ही करने लग जाती है, यह कहती ही कि में और मेरी friend एक साथ ही pregnant थे, मेरी friend क बहुत ही कम में थी, उसे मेरे बेटे को दूद पिलाना था, तो मैंने उसे करने दिया, इसका बाद मुझे लगता है, कि मेरा बेटा मेरी friend के साथ ही close है, इसका बेटा है, पर फिर भी यह ऐसा कैसा है, यह उससे समझ में ने आता, वो कभी भी अपने बेटे से सही से relationship नही जब घर पर आती है, तो वहाँ बहुत सारे पुलिस वगरा आये हुए होते है, इसका नेवर नहीं इन पुलिस को भुलवाया होता है, इसका नेवर जब भार घुम रहा था, तो मिचेल के घर में कोई घुस रहा है, यह उसने देखा था, कि बीचे है भागा, पर इसे वो पकड़नी पाया, इस वज़े से अब यहाँ पुलिस आये हुई है, इसका नेवर मिचेल को घर तक छोड़ने के लिए आता है, मिचेल को उसका नेवर अच्छा लगता है, वो उससे जरा फ्लर्ट करने लग जाती है, नेक्स दिन मिचेल जब अपने ऑफिस में आती है, उस के तिये हैं, क्या तुम्हें शुटिंग करना आता है, इससे पता होता है, इसे शुटिंग रेंज पर ले कर जाता है, वहाँ जाकर मिचेल उससे कहती है, मेरे पास तुमारे लिए एक जौब है, जो खलीप आई थी, यह हमाले सर्वस से कहां से आई थी यह तुम्हें वहाली होती है, मिशल अपने नेबर से अट्रेक्टेड है, उसे वाईल भी है, वो रात में जाती है और वो एक क्रिस्मस पार्टी अरेंज करने वाली है, तो इसके लिए उन दोनों को इंवैट करकर आती है, जब इसके पार्टी चलती है, उसका हस्बन, नेबर, उसकी मदर उसका बेटा, यह सब वहाँ आये होती है, जब इस डिनर टेबल पर होती है, तो मिशल अपना पैर अपने नेबर को लगा रहे होती है, उसे वो फ्लट कर रहे होती है, अब इमें दिखता है कि मिशल की मदर अनॉस्मेंट करने लग जाती है, वो कह रहे होती है, कि अब वो शादी करने वाली है, मिशेल इस पर बहुत इचीर जाती है, यहाँ वो ज़रात तमाशा खड़ा करती थी है, डीनर खतम हो जाने के बाद अपने नेवर के साथ यह बेटी हुए होती है, इसके फादर ने क्या इंसिडेंट किया था, इसके बारे में उसे स्टोरी सुनाती है, यह यह थी कि उसके फादर एक रिलिजर्स आदमी थे, सब बच्चे जब स्कूल में जाते थे, उससे पहले उनके माथे पर एक क्रॉस बनाते थे, नेवर्स को एब बात पसंद ने आई, उनका दिमाग खराब हो गया, इन्होंने एक मिशे डिली और सब नेवर्स को मार दिया, जब वो घर आये, तो मिशेल के साथ वो घर जनाने लग गये, मिशेल भी छोड़ी थी, तो उसने भी उन्हें हेल्प किया था, इसके बाद मिशेल की पूरी लाइफ चेंज हो गई थी, मिशेल भी एक साइकोपैथ है, इसा सब को लगने लग गया था, जनरलिस्ट हमेशा उसकी लाइफ पर ध्यान लगते थे, बजबन से लेकर आज तक, वो इस बात से पुरी तरह से उभर ही नहीं पाई है, यह बात ही कर रहे होते हैं, तभी इसकी मदर कोलाप्स हो जाती है, मिशेल की मदर को स्ट्रोक आया हुआ होते हैं, और यह कॉमा में चली गई होती है, मिशेल को सपोर्ट करने के लिए उसकी फ्रेंड उसके पास हिस होती है, नेक्स सुबा जब मिशल उठती है तब उसकी फ्रेंड का हस्बन वा होता है मिशल उसे कहती है कि हम जो सब कर रहे हैं यह हमें अब स्टॉप कर देना चाहिए हॉस्पिटल में अपनी मदर से वो मिलने के लिए आती है इसकी मदर उस पर नाराज थी तब उसे स्ट्रोक आया गया और वो कॉमा में चली गई है यह अपनी मदर से कह रही होती है यह कैसा भी तुम एक्ट करो कुछ भी करो में तुमें कोई भी बोलने वाली नहीं बस सिर्फ मुझ पर नाराज मतो यह जब मिशल उसकी मदर से बात कर रही होती है तब ही उसकी मदर अंस्टेबल होकर वही उसकी डेथ हो जाती है मिशल की मदर उसकी अस्तिया एक पार्क में डालना चाहती थी मिशल इस पार्क में अपने सन अपने एक सस्बन उसे फ्रेंड्स के साथ आ जाती है यहाँ पर Vincent और उसकी girlfriend का अब जगड़ा हो जाता है Michelle Vincent पर चिर जाती है वो कहे दिये कि हमेशा तुम्हें वो ऐसे ही करती रहेगी यह बेटा भी तुम्हारा नहीं है फिर भी तुम उसके साथ रह रहे हो इसके बेटा को यह सब बाते नहीं सुननी होती है उसका बेटा यहाँ से अब चला जाता है रात में Michelle का neighbor उसके पास आ जाता है वो कहता है कि स्टॉम आने वाला है तो सब खिड़िया हमें बंद कर लिनी चाहिए जब उसे help कर रहा होता है तो यह दोनों एक दूसरे के पास आ जाते है उसके neighbor को analyze होता है यह गलत है और वहाँ से चला जाता है Michelle भी कुछ सोचते हुए में दिखती है इसके बाद Michelle जब अपने office में होती है तो अपने coworker का एक PC देखती है जिसको उसने कहा था कि यह वीडियो कहा से आई है इसका पता करने के लिए यह वही है यह उसे सफाई पोचती है यह कहता है कि इंडेशनल नहीं था मेरे एक friend ने यह देख लिया और उसने send कर दिया था Michelle पोचती है तुमने बना है क्यों था यह कहता है कि real life crime के photos से यह game बनाने की idea पहले थी Michelle के father के case के वज़े से इसने वीडियो बनाया था Michelle फिर उसे उसकी pen उतानने के लिए कहती है यह यहाँ पहचान जाती है कि उससे ढून रही है यह वो नहीं है रात में Michelle जब घर पर आती है तो उसके घर में कोई छुपा होता है वो सब फिर से हमला कर देता है इस बार उसका मास निकाल लेती है यह देखती है तो इसका नेवर ही है घर से निकल जाने के लिए उससे कहती है नेग्स दिन इसका नेवर जब काम पर जा रहा होता है तभी इससे वो देखती है और कुछी बोलती नहीं Michelle अपने father से नहीं मिलना जाती थी अब उसने अपना mind change कर लिया है जिस दिन पर revisit schedule होती है उस दिन वो वहाँ पहुच जाती है इस जेल का जेलर उसके बास आता है उससे कहता है तुम्हेरे father ने suicide कर ली है Michelle फादर से मिलना जाती थी जब फादर कोई पता चला तब उसे उसे Michelle से नहीं मिलना जा उसके फादर बहुत गिल्टी महसुस करते थे क्योंकि crime में Michelle को भी उन्होंने सामिल कर लिया था इसके फादर ने तब इस suicide कर ली Michelle जेल से घर वापस आ रहे होती है तब इसका accident हो जाता है वो अपने friend को call लगा थी है पर एक call voice mail पर चला जाता है डायरेकली उसके neighbor को ही call लगा देती है उसका neighbor उसे help करने के लिए आ जाता है यह injured हो चुकी होती है तब इसे मलंपटी भी वो कर देता है Michelle इसे पुछती है कि तुमने क्यों किया था उसका neighbor खेता है कि यह necessary था इसके बाद Michelle अपने mother के boyfriend के पास आती है वो उसके mother के घर में ही अभी रह रह रहा होता है उसके घर से निकल जाने के लिए कहती है उसकी mother का जो boyfriend था यह भी उसको hate करता है यह खेता है कि मैंने टिवी पर देखा कि क्या हुआ था at least murderer के wife के साथ में सोया हू वो as a revenge उसकी mother के साथ था इसके बाद हम देखते हैं कि Michelle उसके friend के husband के साथ होती है यह अपने friend के husband को कहती है कि यह last बार है हम एक साथ रहेंगे इनका जौफेर है यहने end कर देना है जब Michelle घर पर आती है तो उसका son घर पर आ चुका होता है उसे बोचते हैं कि तुम यहां क्यों आय हो इसने उसका job छोड़ दिया होता है इसकी car बन पड़ गई थी इसे job करने के लिए एक गंड़ा travel करना पड़ता है यह effort इसके लिए जादा हो जाते है इसलिए job छोड़ देता है इसी वज़य से इसकी girlfriend से भी इसकी fight हो चुकी थी अपने बेटे को लेकर वो यहां आया हुआ होता है विंसन की girlfriend भी यहां पोहँच जाती है यह दोनों fight करते है पर Michelle उससे कही दिये कि उसे अपने बच्चे को लेकर जाने दो इसके बाद विंसन और मिशल दोनों सुपर मार्केट में को शॉपिंग कर रहे होते तब ही वहाँ neighbor भी उसे दिखता है neighbor इनसे कहता है कि मेरी wife बहार गई है तुम अगर चाहो तो मझे डिनर के लिए जॉइन कर सकते हो विंसन डिनर करने के बाद वही सोजाता है और इसके बाद यह दों intimate हो जाते है इसका neighbor एक psychopath है और इसकी अजीव से fantasy है नेक्स दिन मिशल जॉप पर होती है तो उसकी friend उसे कहती है कि मेरे husband का कही चक्कर चल रहा है मिशल की friend को पता नहीं होता कि मिशल की साथ उसका husband सोर आ है अब हमें दिखता है कि मिशल का game complete हो चुका है इसके लिए और वो party कर रहे होते है इस party में हमने friend को कह देती है कि वो मैं ही थी जिसके साथ तुमारे husband का अफेश चल रहा था मिशल का husband भी इस party में आया होता है मिशल के husband को भी game industry में घुसना होता है तो अपने coworker के साथ मिशल उसे introduce करा देती है इसके बाद अपने neighbor को कहती है मुझे तुम घर छोड़ दो अपने बेटे को कुछ कह कर जाती है यह दोनों जब कार में होते है तो मिशल अपने neighbor से कहती है कि मैं तुम्हें ऐसे जाना ने दे सकती तुमने मेरे साथ जो किया है यह किसी और के साथ भी किया होगा और future में भी तुम्हें कर सकते हो तुम्हारी wife भी है यह बहुत ही dangerous है यह neighbor फिर चेट जाता है मिशल जब घर पर आती है तो उसके पीछे आ जाता है इसने mask पहना होता है और मिशल को फिर सेवा जबर्दस्ति करने लग जाता है यहाँ पर Vincent already होता है Vincent एक बड़ी सी चीज लेता है और neighbor के सर में डाल देता है यह neighbor यही मर जाता है पुलिस officer से आते है कुछ normal सी question पुछते है और मिशल पर कोई शक भी नहीं करने माला मिशल की neighbor की wife अब घर छोड़ कर वहाँ से जा रही होती है यह उसे sorry कहती है यह कहती है कि मेरा husband सबको अच्छा लगता था पर उसमें भी कुछ बुराईया थी इसकी neighbor जा रही होती है तो उसे यह भी लगता है कि मिशल भी अब यहाँ से चली जाएगी मिशल कहीती है कि मैं कहीं नहीं जाने वाली थोड़ी जर में मिशल का बेटा भी वहाता है अपने बेटे को उसने अच्छी सी कार एक पाइक कर कर दी है मिशल जब अपने मदर के cemetery में आती है तो उसकी friend भी वहाँ होती है इसकी friend उसे कहीती है कि मेरे husband को मैंने निकाल दिया है यह अब घर में अकेले नहीं रहना जाती तो मिशल के साथ कुछ दिन आकर रहना जाती है इसकी friend उस पर अब नाराज नहीं है इनकी friendship जैसी थी इसे फिर से continue हो जाती है अब मैं आपको मिशल के बारे में बताता हूँ है मुवे में जब लगता है कि मिशल अब ये करेगी वो करेगी इस तरह से वो react कर सकती है पर कभी भी वो उसी तरीके से react नहीं करती यह में शाग काल्म होती है अपना जो work है अपना जो routine है यह कभी भी वो disturb नहीं होने देना चाती साथ जो incident हुआ है इसे वो affected होती है पर इस चीज से उसे वो define नहीं करने देती इसके फादर के साथ मिलकर इसने अपना घर जलाया था तब है छोटी थी तो उसे समझ में नहीं आ रहा था वहाँ बार वो खोद victim बन चुकी थी इसके बाद उसके life change हो गई थी उसे हमेशा surveillance में ही जीना पड़ा था इस बार वो फेर से वैसा होने नहीं दे सकती वो इस बार victim है पर वो ऐसा जताना नहीं चाहती उसका शक उसके neighbor बजाता है तो deliberately उससे वो fret करने लग जाती है जब वो party में थी तो अपने son को पहले ही घर जाने के लिए उसने बोल दिया था उसका एप लान था कि अपने neighbor को भड़काएगी और जब वो घर आएगा तो उसका son उसे मार सकता है Michelle का son Vincent कभी भी कोई भी responsibility नहीं लेता था उसके पास थोड़ा सा वे confidence नहीं था उसने अपनी son की responsibility ली थी क्योंकि life में कुछ अच्छा सा नहीं कर पाया है उसे लगता है यह मैं अच्छा एक father बन सकता हूँ उसके son का confidence boost करने के लिए भी उसने अपने son को इसमें involved किया था मिशेल कोई भी impulse decision लेकर अपनी life को बरबात करने वाली नहीं थी वो gun ले सकती थी और अपने neighbor को मार दे सकती थी पर इसके बाद इसको भूगतना पड़ता यह already इस experience से जा चुकी है अब यह smartly काम लेती है यह अपने neighbor से बदला भी ले लेती है और अपने son को जो confidence चाहिए था वो भी वो दे देती है इसका husband writer था इसके books नहीं चल रही थी gaming industry में भी इसने उसे entry दे दी इसके friend का husband cheating करने वालों में से ही था उसके friend के साथ यह नहीं होना चाहिए इसलिए अपने friend को उसने बदा दिया उसके साथ सब कुछ गलत हो जाने के बाद भी उसे जो जैसे चाहिए था उसने पा लिया है अगर आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इसे like और comment ज़रूर कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आत रहत हूँ तो फ्लीज इस चानल के सबस्क्राइब कर दीजे और bell notification आइकोन दोने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नगूर के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिया